नमस्कार दोस्तो होम रेशिपी में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे भ्रोकली का सब्जी सबसे पहले निकाल लेना है देखे कैसे हम निकाल लेना है इसीतरह सब सब छिलका ऊपर से निकाल लेना है देखिए धीरे-धीरे सब छिलका हम निकाल लेंगे, अच्छे से छिलके को निकाल लेंगे, सब का छिलका ऐसे ही हम निकाल लेंगे, एक एक टुकड़े को पूरा छिलका निकाल लेंगे, सब का छिलका हमने एक के करके निकाल लिये है, देखिए कितना अच्छा साफ सुतरा ह गया है देखिए इस तरह निकाल लिया है हमने और देखिए ऐसे छोटे-छोटे हम सब को टुकड़े कर देंगे बाड़ा भी नहीं छोटा भी नहीं देखिए इस तरह छोटे-छोटे मेडियम साइज में हम काटेंगे मेडियम में सब को काट लेना है देखिए सब हमने काटके रख दिया है अब इसको हम पानी में धो लेंगे अब ये टुकड़ों को अच्छी तरह से हम धो लेंगे पानी में हमने धो लिया सबजी को अब हम इसको छाan लेंगे हमारा कडाही गरम हो गया है अब इसमें हम तेल डालेंगे अब थोड़ा सा जीरा डालेंगे अब इसमें लैसू डालेंगे कुछ इस तरफ पर टुकड़े डालेंगे देखिए हमने और हरी मिर्च डालेंगे देखिए लंबा लंबा काटा है इसको इसके थोड़ा चला लेंगे देखिए ब्राउन हो गया है हमारा लसुनर मिर्ची देखिए ब्राउन हो गया अब इसमें सबजी डाल देंगे अब हमने डाल लिया सब्जी अब इसको धीरे धीरे चला देंगे ये कैसा दिख रहा है हरा हरा इसमें मसाला नहीं डालते हैं ज्यादा इसमें नमक डालेंगे और एक चमच हल्दी डालेंगे हमने हल्दी डाल लिया है इसको कम करके गैस बनाना है ज्यादा फ्लेम नहीं करना है कम कर देना है और इसको बार बार धीरे धीरे चलाएंगे इसको ढख लेंगे देखिए हमारा सबजी तयार हो गया है देखिए पक चुका है इसमें ज्यादा मसाला नहीं डालेंगे हल्दी डालेंगे नमक डालेंगे ठोड़ा धनिया पत्ता डाल देखिए सबजी हमारा तयार हो गया है ज्यादा टाइम नहीं लगता बनने में अभी टेडाई करके देखिए अब हम इसको निकाल लेंगे देखिए हमारा सबजी बन के तयार हो गया है अगर हमारा डीस आपको पसंद आये तो लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए और कमेंट में बताइए कि हमारा रिसिपी आपको गया है